आज आज इस वाले में हम लोग बात करने वाले हैं Tata Punch के बारे में So guys 2013 के end तक में Tata Punch का EV वर्जन मिलने वाला है जिसके अंदर कुछ चेंज़ेस होंगी हैं और उन्हीं चेंज़ेस के बारे में हम लोग आज बात करेंगी So guys first changes जो होंगे उसके looks में होंगे जो के बहुत minor जो होंगे जैसा कि हमें Nexon और Nexon EV में difference मिलते है So उसकी जो grill होंगे उसमें थोड़ा सा blue accent होने वाला है And EV का bats हमने शायद मिल सकता है Side facing की बात करें तो हमें wheel पे caps मिलेंगे जो के हर एक average EV में देना जरूरी होता है Aerodynamics के लिए Backside में हमें EV का branding मिलेगा And guys guide का नाम जो है Tata Punch.EV होने वाला है अगर power figure सी बात करें तो ये Tata Nexon है Tata Tiago की बीच में आने बाली है So यहाँ भाई ने एक हमें भाई ने जो है एक render बना रखा है जो कि ऐसा शायद Tata Punch जो है दिख सकता है And guys यही था आज की इस वीडियो में आपको कैसे लगी Tata Punch और pricing की बात करें तो वो भी अच्छी और affordable होने वाली है And यह 5 star तो है So guys वीडियो को like करके जाओ और subscribe करके जाओ Bye